तो दोस्तों आइए इस video में डिस्कस करते हैं डॉक्टर Marty Lindell की वो book जो स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई के लिए कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए दोस्तों इस video को हम शुरू करते हैं। डॉक्टर लॉबडिल एक पियर्स कॉलेज में प्रोफेसर से, जिन्होंने साइकोलॉजी की साइकोलॉजी उसमें वो पढ़ाते थे। अब आइए दोस्तों उनकी ये book देखते हैं, इनमें कौन सी सात strategy हैं जो हर एक स्टूडेंट को अपनी लाइफ में यूज़ करना ही चाहिए यदि वो अच्छे से पढ़ाई करना चाहता है तो। पूरे study strategy number one strategy कहती है पूरे study session को छोटे छोटे study session में हमें ज़रूर तोड़ना चाहिए। ये उनका फर्स्ट स्टेप कहता है। एक एवरेज स्टूडेंट 30 से 30 मिनट तक की पढ़ाई करता है और वो ज़्यादातर थक जाता है। कोई भी स्टूडेंट ज़्यादातर 30 या फिर आधा घंटा या फिर एक घंटा मुश्किल से पढ़ाई पढ़ाई कर सकता है। अगर कोई ज़्यादा अटेंशन वाला लड़का हो तो वो मुश्किल से एक या फिर डेढ़ घंटा ही पढ़ाई कर पाता है और उसका दिमाग बाद में थक जाता है। और यदि हमें उस टाइम कोई भी ऐसा एडवाइस दे कि बहुत देर तक पढ़ाई करो तो ये हमारा ब्रेन ऐसा नहीं कर पाता। तो दोस्तों देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हमें पढ़ाई को छोटे छोटे session पर तोड़ना चाहिए, जैसे तोड़ना चाहिए। जैसे कि यदि हम 30 या फिर 25 मिनट जब पढ़ाई कर लेते हैं तो हमें अपने माइंड को थोड़ा ब्रेक देना चाहिए। 10 मिनट में हम उस 10 मिनट में हम कुछ भी कर सकते हैं। यदि 10 मिनट अपने माइंड को हमने ब्रेक दिया और हमारा माइंड रिलैक्स हो जाएगा, फिर हमें वापस आके कंटिन्यू पढ़ाई करना शुरू कर देना चाहिए। पूरे दिन पढ़ने के बाद, ऐसे कई session पढ़ने के बाद हमें अपने आप को अंत में एक रिवॉर्ड देना चाहिए, जैसे कि कुछ खाने की चीज़ें, जैसे आइसक्रीम हो गई या फिर कुछ और कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड के साथ हम लोग घूम सकते हैं। तो ऐसे रिवॉर्ड हम लोग देंगे तो हमारा ब्रेन जल्दी इफ़ेक्टिवली Study को समझ जाएगा। Marty Lindell बोलते हैं ऐसा करने से हम लोग अपने इस हैबिट हैबिट में इसे कन्वर्ट कर सकते हैं और ये, ये हमें मोटिवेट भी करता है। यदि आप चाहते हैं कि आप कितने देर तक पढ़ाई कर सकते हैं, कितना पढ़ाई में कितना अटेंशन दे सकते हैं पढ़ाई को, तो आप सबसे पहले एक क्लॉक ले लीजिए और टेबल पे बैठ जाइए जहाँ पे आप रोज़ पढ़ाई करते हैं, और वहाँ पे देखिए आधे एक घंटे बाद आप अपने आप से पूछिए मैंने इस आधे एक घंटे में क्या पढ़ा, आ, क्या मैं बोर हो गया। यदि आप बोर हो जाते हैं तो आपका जो पढ़ने का टाइम session है वो वो कम है, और इसे सुधारने के लिए तो इस टाइम session को बढ़ा के हमें 45 मिनट कर देना चाहिए और हमें 45 मिनट्स के बाद ही ब्रेक लेना चाहिए। Strategy नंबर टू कहते हैं कि हमें एक ही जगह पे रोज़ पढ़ाई करना चाहिए। दोस्तों ये एक फैक्ट है कि हमारा environment, जो हमारा environment है वो हमारे will power से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। हमारा मूड जो होता है वो environment के हिसाब से चेंज होता है। क्या क्या आपने कभी देखा है यदि आप अपने फन जो दो जो दोस्त फ़नी होते हैं फिर मजाकिया होते हैं उनके साथ आप ज़्यादातर रहने से बाद में आपका भी मन करता है कि आप भी फ़न करें, आप भी मजाक करें।
ऐसे ही यदि हम कोई इंटेलिजेंट या फिर स्मार्ट स्टूडेंट के संगत में रहते हैं तो हमें ये पता चलता है या फिर हमें ऐसा लगता है कि यार ये मस्ती करना करना सब बेकार है, ये सब नहीं करना चाहिए। हमें सक्सेसफुल होने के लिए अच्छे से तैयारी करनी चाहिए, हमें अपना वर्क करते ही रहना चाहिए, हमें अपनी स्टडी पे ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों देखा आपने environment कैसे हमें बदलता है। यदि हम फ़न वाले environment में रहेंगे तो हमारा मूड वैसा ही बन जाएगा, और यदि हम किसी अच्छे environment में रहते हैं जैसे कि जो इंटेलिजेंट लोग हों उस environment में हैं तो हम भी वैसी ही सोचेंगे। वैसे ही यदि हम बेड पे पढ़ाई करते हैं तो हमारा माइंड हमें ट्रिगर करेगा कि थोड़ी हमें नींद भी आएगी और वो हमें नींद हल्का हल्का आएगा और उससे हम डिस्टर्ब हो जाएँगे। इसलिए हमें पढ़ाई वहीं पे करना चाहिए जहाँ पे अच्छे अच्छे environment है और जहाँ पे हम लोग रोज़ पढ़ाई करते हैं फोर्टी फाइव मिनट्स। जब हम एक ही जगह पे पढ़ते हैं तो हमारा माइंड स्टडी के इमोशन को उस जगह से हमें जोड़ देता है, और जब भी हम उस जगह पर पढ़ाई करने बैठते हैं तो हमें ये इमोशन हमारी पढ़ाई करने में हेल्प करती है। नेक्स्ट strategy कहती है कि Study actively. दोस्तों ये स्टडी हमें स्टडी टिप्स ये हमें कहती है कि हमें actively Study करना चाहिए। सबसे पहले हमें देखना चाहिए कौन सा facts है और कौन सा कॉन्सेप्ट्स है। जैसे कि यदि मैं आपसे कहूँ कि ह्यूमन का सबसे बड़ा बोन का नाम क्या है तो ये एक फैक्ट है। और यदि मैं आपसे कहूँ कि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे काम करता है तो ये एक कॉन्सेप्ट है। या फिर मेरा हमारा हार्ट सिस्टम कैसे काम करता है तो एक ये एक कॉन्सेप्ट है। तो सबसे पहले हमें देखना चाहिए कौन से facts हैं और कौन से कॉन्सेप्ट हैं, क्योंकि दोस्तों यदि हमने कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया तो हमें जल्दी याद हो जाते हैं, लेकिन facts facts जो होते हैं वो हमें जल्दी याद नहीं होते हैं। तो facts को याद करने के लिए एक मेथड है जैसे जिसे हम acronyms, जो ऐसा मेथड है जो हमें स्टडी या फिर facts को याद रखने के लिए हमें हेल्प करता है, जैसे कि विबग्योर। दोस्तों अब विबग्योर जो ये रेनबो होता है उनके सात कलर रहते हैं और हमें इसे सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस वाइज याद करना बहुत ही मुश्किल रहता है, इसलिए ये एक्रोमी बनाया गया है। बहुत सारे लोगों ने ऐसे नेट्स पे हमें मिल जाएँगे हर सब्जेक्ट से रिलेटेड, जो ऐसे एक्रोमी हमें नेट से ढूंढ के हम याद कर सकते हैं। यदि कॉन्सेप्ट या फिर facts याद हो गया तो इस facts या कॉन्सेप्ट को हमें अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन करना चाहिए, फिर किसी को सुनाना चाहिए। इससे हमें मेमोराइज भी हो जाएगा और हमें वो बहुत लाइफ टाइम तक याद भी रहेगा। इस एक्सप्लेनेशन के दौरान हमारी बुक खुली नहीं होनी चाहिए और हमें ऐसे एक्सप्लेन करना है। दोस्तों रिवाइज़ करने का बेस्ट मेथड है कि हम बुक बंद करके सारे कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन करें। इस टेक्निक को हम एक्टिव रिकॉल टेक्निक कहते हैं। फोर्थ strategy कहती है take active notes.
क्लास के लेक्चर के बाद तुरंत जो भी हमें समझ में आया उसे नोट्स में कन्वर्ट कर दें और दो जो टॉपिक हमें समझ नहीं आया वो हमने अपने फ्रेंड से लिख के हमें नोट्स बना बना लेना चाहिए। इससे ये होता है दोस्तों, हमें तुरंत वो कॉन्सेप्ट हमारे माइंड में बैठ जाता है और हमें वो याद भी होने हो जाता है। या फिर आप टीचर से भी पूछ सकते हैं, यदि ये कॉन्सेप्ट आपको समझा नहीं तो आप अपने टीचर से पूछ के उसे नोट्स में कन्वर्ट कर लीजिए। फिफ्थ strategy कहती है जो हमने पढ़ा है वो दूसरों को पढ़ाएँ। इसे इसे हम यदि हम पढ़ाते हैं किसी और को तो वो हमें समराइज़ हो जाएगा और समराइज़ पोर्शन हमें जल्दी याद हो जाएगा। प्रोफेसर लॉबडिल कहते हैं कि बेस्ट वे सीखने का यही है कि यदि हम जो पढ़े हैं वो किसी और को पढ़ाएँ। जब हम किसी और को पढ़ाते हैं तो हम एक्टिवली स्टडी हमें हमारी भी होती है। इसके दो फ़ायदे होते हैं दोस्तों। यदि फर्स्ट हम जब किसी को पढ़ाते हैं तो ये जितने भी रहते हैं वो हमें याद होते ही होते हैं, लेकिन और दूसरा फ़ायदा ये है कि जो भी हम बोलते हैं वो सारे वर्ड्स हमारे माइंड से आते हैं और उसे हम अपने लैंग्वेज में बोलते हैं जो हम कभी भूल नहीं सकते। इससे हमें ये भी पता चलता है कि एक्चुअली ये कॉन्सेप्ट मुझे कितना समझा है और कितना मुझे अच्छे से याद है। और यदि कोई कॉन्सेप्ट हमें समझ में नहीं आया तो उसे हम एक्सप्लेन नहीं करते और हमें समझ में आता है एक्चुअल में ये कॉन्सेप्ट हम समझे ही नहीं हैं। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था, if you can't explain it simply don't understand well enough. Strategy number six कहती है कि टेक्स्ट बुक्स को ठीक से पढ़ो। टेक्स्ट बुक को पढ़ने का भी एक तरीका होता है। इस पर मार्क मार्कडी लॉकडिल कहते हैं कि जिसे हम S Q three R method भी कहते हैं। मेथड का फुल फॉर्म है survey, recite, read, quest, revise. कोई भी चैप्टर पढ़ने से पहले हम उसको रिवाइज़ कर सकते हैं या फिर सर्वे कर सकते हैं। रिवाइज़ तो पहले नहीं कर सकते, पहले हम सर्वे करें कि यदि लेसन में क्या दिया क्या है, जिससे हमारी क्यूरियोसिटी बढ़ेगी और वो वो लेसन हमें पढ़ने का बहुत ही मन करेगा और जितने भी उसमें कॉन्सेप्ट्स दिए रहेंगे वो हमें याद रहेंगे। बाद में कोई पेपर पे हमें वो वो क्वेश्चंस लिखने हैं जब हमने इस लेसन को सर्वे किया था उसमें जो जो क्वेश्चन हमारे माइंड में आए होंगे उसे एक पेपर पर लिख लेना और उस फिर उस क्वेश्चन के आंसर हम उस लेसन से पढ़ के ढूंढना स्टार्ट करेंगे। उस चैप्टर में जो भी हेडलाइंस रहती हैं उस हेडलाइन को हम क्वेश्चन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि इस चैप्टर में मुझे ऑथर क्या सिखा रहे हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन हम प्रिपेयर करके ऐसे लिख सकते हैं। जो भी ऑथर ने मुझे सिखाया उसको मैं अपने रियल लाइफ में कैसे यूज़ कर सकता हूँ, ऐसे क्वेश्चन हम तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप है रीड। अब हमें एक्चुअल में उस चैप्टर को पढ़ना है ताकि अपने दिमाग में आए क्वेश्चन के हम आंसर ढूंढ सकें। नेक्स्ट स्टेप है रिसाइट। अब रिसाइट में हमें अपने बुक को क्लोज करके जितने भी कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़ा है उसको अपने लैंग्वेज में बोलना है, इसी को रिसाइट कहते हैं दोस्त। और लास्ट में हमें रिव्यू करना है बस।
रिव्यू में हम ऐसा पूछ सकते हैं, इस पूरे चैप्टर से मैंने क्या पढ़ा है, क्या सीखा है, ऐसे लाइफ में मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ, ऐसे हम स्टडी पढ़ सकते हैं इस चैप्टर को, कैसे इस चैप्टर को हम इजीली समझ सकते हैं। सेवन strategy कहती है हमें जो भी facts हैं उनको हमें इमेजेस या फिर इकोनॉमी में बना के हमें याद कर सकते हैं। और यदि हम आ, कोई फैक्ट है, जैसे कि समझ लिए कि आ, महात्मा गांधी का जन्म कौन से डेट को था, ये उनके डेट को हम कोई इमेजेस में कन्वर्ट करके हम याद कर सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीका होता है दोस्तों याद करने का। तो दोस्तों ये video आपको कैसा लगा? यदि ये video आपको अच्छा लगा तो तुरंत अभी जाइए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए इस video पे, और आप ये भी लिखिए कि आप अगर नेक्स्ट video कौन से टॉपिक पे चाहते हैं। Thank you दोस्तों, JAI HIND.